नमस्कार दोस्तों, Pooja designs and stitching में आपका स्वागत है। तो ये देखिए, हम एक टोपी का वीडियो आज आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो ये ऊपर साड़ी में जो ब्लाउज़ निकलता है उसका कपड़ा है और नीचे कॉटन का फैब्रिक है। तो पहले हम दोनों को लाइनिंग को इस तरीके से जोड़ लेंगे पूरे को। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये देखिए, लाइनिंग और मेन फैब्रिक को जोड़ लिया है। और ये देखिए, मैंने इसको कुछ ज़्यादा बड़ा रखा है यहाँ पर चौड़ाई में, ये मेरा लगभग सत्ताईस, छब्बीस, सत्ताईस इंच है। तो आप इसको इक्कीस बाईस इंच रख सकते हैं, क्योंकि मुझे बीच में प्लेट्स ज़्यादा डालनी, इसलिए मैंने कपड़ा यहाँ थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया है। अभी देखिए, डबल फोल्ड करने के बाद हम जिधर से हमारी साइड खुली हुई है उधर डेढ़ इंच पर निशान लगाते हुए एक यहाँ पर गोलाई लगा देंगे इस तरीके से। नॉर्मल जो लंबाई है कपड़े की हमारी बीस इक्कीस इंच आप ले सकते हैं इसमें। मैंने यहाँ पर चार चार पाँच इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लिया है, क्योंकि जिन्होंने बनवाया उनको बीच में से घेर ज़्यादा चाहिए था, इसलिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है। तो ये देखिए, ये साड़ी के ब्लाउज में जो लेस थी वेलवेट में और एक गोटे में बनी हुई, तो मैं इसका भी यहाँ पर यूज करूँगी। तो ये देखिए, बीस इंच मुझे यहाँ पर चाहिए, क्योंकि जो आगे फ्रंट में सिर का जो राउंड है वो बीस इंच है, कान से दूसरे कान तक पूरा मेजरमेंट किया है उस तरीके से। तो आप भी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ही ये पट्टी तैयार करें। तो मैंने इसमें से ये देखिए, यहाँ पे प्लेट इस तरीके से पूरे राउंड में जो कर्व हमने किया है वहाँ पर पूरे में प्लेटें यहाँ पर डलेंगी। मैंने मेरे चैनल पर टोपियों के काफ़ी वीडियो डाले हैं, अलग अलग पैटर्न के, अलग अलग डिजाइंस के। अगर आपको सही लगते हैं तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं और अपने बेबी के लिए इस तरीके की टोपियाँ बना सकते हैं। ये नॉर्मल टोपी हम घर में जो डेली यूज़ में काम लेते हैं, ये बच्चे को डेली में पहनाने में सही भी रहती है। ये देखिए, ये सिक्सटीन, ये देखिए सिक्सटीन इंच, सिक्सटीन हमारी यहाँ पर प्लेटें आई हैं। तो आठ हम अगर मान लो बीच में से भी हम आधा आधा कर देते हैं तो आठ उधर और आठ हमारी सेंटर से इधर। तो एक आइडिया के तौर पर आप इस तरीके से ले सकते हैं। तो ये देखिए, राउंड नीचे से हम स्टार्टिंग से एक डेढ़ इंच छोड़ते हुए पूरे में इस तरीके से हमारे जो पूरे राउंड में सोलह प्लेटें आ जानी चाहिए। सोलह या एक दो ऊपर नीचे हो जाए तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इस प्लेट की लंबाई चौड़ाई कम ज़्यादा हो सकती है, तो इसलिए सोलह की जगह अट्ठारह भी आ सकती हैं और उन्नीस और बीस भी आ सकती हैं और कम भी आ सकती हैं अगर आपने ज़्यादा चौड़ी डाली है तो।
प्लेट पर डिपेंड करता है कि आप कितनी चौड़ी चौड़ी यहाँ पर बना रहे हैं। तो ये देखिए नॉर्मल प्लेट में उठा उठा के कपड़े पर यहाँ पर इस तरीके से बना रही हूँ। और फिर भी अगर आपकी जो पूरे राउंड है पट्टी पर कम ज़्यादा रहती है तो आप, इसलिए मैं पहले प्लेट डाल रही हूँ। पट्टी जोड़ने के बाद हमें उसको उधेड़ना पड़ता है और दोबारा सेट करना पड़ता है, इसलिए पहले आप इस तरीके के इस तरीके से जो ये प्लेट डाल लें। मैं बहुत सरल तरीके से आपको इसमें टोपी बनाना बता रही हूँ। अगर आपका यहाँ पर पट्टी में अगर कम पट्टी बढ़ जाती है और ये कम रह जाता है तो आप इसको उधेड़ सकते हैं, और अगर पट्टी छोटी रह जाती है और ये ज़्यादा बड़ा है तो आप एक दो प्लेट बीच में भी डाल सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। टोपी में ऐसा कुछ नहीं है, आगे पीछे हो सकता है। ये देखिए पूरा बीस इंच मेरा यहाँ पर आया है। और अब ये जो बॉर्डर है उसी का मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप जो बना रहे हैं तो आप क्या करें, मेन फैब्रिक और ये लाइनिंग का बॉर्डर यहाँ पर तीन इंच का काटें, साढ़े तीन इंच का, और फिर उसको फोल्ड कर दें, तो इस तरीके से आपका जो फ्रंट में बॉर्डर बन जाएगा। इस तरीके की उसकी पट्टी आप यहाँ पर जब साढ़े तीन इंच की लोगे तो आप उसको डबल फोल्ड करके तो बिल्कुल डेढ़ इंच की आपकी तैयार रह जाएगी। और अगर आपको ज़्यादा चौड़ी पट्टी लगानी है फ्रंट में तो आप चार इंच भी यहाँ पर ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बॉर्डर का हमने यूज़ कर लिया है। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे अंदर की साइड, और जो ये गोटा है वो पीछे ऊपर की साइड आ जाएगा तो दिखने में भी सुंदर लगेगा, और फ्रंट में से वेलवेट का जो फैब्रिक है वो हमारा फ्रंट में रह जाएगा, तो वो थोड़ा सॉफ्ट होता है तो बच्चे के कोई प्रॉब्लम भी नहीं करेगा। तो इस तरीके से अगर आपके पास कोई बॉर्डर या कोई साड़ी का कपड़ा हो तो आप यूज़ कर सकते हैं टोपी बनाने के लिए। और जहाँ प्लेट प्लेट हमने जो डाली थी उस प्लेट की सिलाई के ऊपर ऊपर किनारे पर इस गोटे पट्टी को रखते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। इस तरीके से पूरे राउंड में सिलाई लगा लें। ये देखिए लगभग टोपी हमारी आधे से ज़्यादा यहाँ पर सिल चुकी है। अब नीचे ये देखिए नीचे जो गर्दन पर हम पट्टी लगाते हैं वो यहाँ पर लगाएंगे, तो उसके लिए ये क्योंकि मैंने कपड़ा यहाँ पर एक्स्ट्रा लिया हुआ है, ये देखिए, तो नीचे भी हमारी जहाँ पर बांधने वाली पट्टी लगेगी वहाँ पर भी मेरी यहाँ पर प्लेटें डालूंगी, तो वो भी मेरी यहाँ पर लगभग दस बारह प्लेट डलेंगी, क्योंकि पूरी घेर वाली मैंने ये टोपी बनाई है इसलिए कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था। तो इस तरीके से सेंटर से दोनों साइड हमें चार चार पाँच पाँच बड़ी बड़ी प्लेटें डाल देनी है, तो उससे क्या है कि पूरा कपड़ा कवर हो जाएगा यहाँ पर। और अगर फिर भी आपके पहनाने में ये ढीली रहती है तो आप डोरी लगाने के बाद भी हाथ की सुई से दो तीन प्लेटें डाल सकते हैं और उसको एडजस्ट कर सकते हैं।
अब ये देखिए मैंने नीचे प्लेट इस तरीके से देखिए राउंड में आ गया है बिल्कुल। अब नीचे हम मैं डेढ़ दो इंच की पट्टी काट लूँगी ये साड़ी के कपड़े की। आप चाहें तो लाइनिंग का भी यहाँ पर लगा सकते हैं, उसमें कोई बड़ा इश्यू नहीं है कि वही लगाएं मेन फैब्रिक। तो ये देखिए मेरे पास ये बच रहा था अभी, तो मैं उसी को लगा देती हूँ। तो पट्टी को भी हमें सीधे रखना है और टोपी को भी सीधा रखना है और सेंटर से दोनों साइड पट्टियों को मेजर करते हुए दोनों साइड बराबर रहे बांधने के लिए, तो उसकी पूरा मेजरमेंट लेते हुए आप इसको अटैच कर लें। मैंने और वीडियो में बताया कि किस तरीके से पट्टी अटैच करनी है। तो ये लगभग हमारा वीडियो यहाँ पट्टी लगाने के बाद कंप्लीट सा हो जाता है। डोरी के नीचे मेरी जो लेस का थोड़ा सा कपड़ा बचा था तो उसकी मैं यहाँ पर क्या है कि नीचे जो वो टसल्स बनाते हैं नॉर्मल, वो मैं टोपी की दोनों पट्टियों में नीचे की साइड लगा दूंगी। छोटी छोटी बनी है बट वो इसमें यूज आ जाएंगी। और टोपी की डोरी देखिए ये मैंने बना दिया है, सुंदर भी लगेगी। इस तरीके से वीडियो कंप्लीट होता है। अच्छा लगे तो Please Like Share करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.